हाँ तो आज अपने स्टार्ट करेंगे Trival system यानी कि रूढ पद्धति, ठीक है। ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जितना मैं नोट्स बनवा रहा हूँ ना आपको साथ साथ नोट्स बनाते रहना, इतने से लर्न करना है, इसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना। जितने भी चैप्टर के पार्ट बनेंगे वो सारे आपको देखना है, बस उतना ही पढ़ना, उसके अलावा कुछ ना तो एग्जाम आज तक आया ना आएगा, ठीक है। बात आती है इसकी, तो जितना अपने सिलेबस में है बहुत, आप पहली बात तो ओरिजिनल जो बुक होती है राजस्थान बोर्ड की, ठीक है, ओरिजिनल बुक एक तो होती है जो ये प्राइवेट कंपनी वाले छाप के देते हैं, उसमें तो पता नहीं कुछ उटपटांग ऐसे एक्स्ट्रा में बहुत ज़्यादा दिया होता है, वो नहीं, जो अपने ओरिजिनल बुक है येलो कवर वाली ऊपर से, वो ओरिजिनल बुक आप रखा करो, वही ऑथेंटिक बुक होती है, ठीक है। उस अकॉर्डिंग अपन को पढ़ाई करनी है, उसके अलावा कुछ आता भी नहीं है। जैसे ये रूढ पद्धति Trival system है, ये एक सिंपल टेबल दे रखी है आपको और पांच इसके एग्जाम्पल दे रखे हैं, बस ये पांच एग्जाम्पल ही आपको पढ़ने हैं, उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना। एग्जाम में क्वेश्चन अभी तक हालांकि आए नहीं है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, लेकिन कैसा क्वेश्चन आएगा इस Trival system से, इससे ये क्वेश्चन आ सकता है कि what is Trival system, रूढ पद्धति क्या है। अगर वन मार्क्स में आता है तो आप डेफिनेशन लिख देंगे ये, और कोई एक एग्जाम्पल डालना चाहो तो डाल देंगे इन पांच में से, ठीक है। या फिर ये डेफिनेशन ये ना पूछ के ये पूछ ले कि जैसे मैं समझाऊँ आपको, देखो इधर आओ, ये पूछ ले कि फॉर्मूला सी एच फोर है, है ना, सी एच फोर इसका ट्राइबल नेम क्या होगा, तो ये मार्श गैस होगा, यानी कि ऐसा कुछ नाम पूछ सकता है। इस तरीके से मैंने आपको इसका थोड़ा वाइवा बता दिया क्वेश्चन कैसा आएगा। अब थोड़ा समझते हैं क्या ये Trival system. In this system the compounds are given names which usually refer to the natural source या फिर प्रॉपर्टी ऑफ द कंपाउंड्स, यानी कि इस पद्धति में कार्बनिक यौगिकों का नामकरण उनके प्राकृतिक स्रोत यानी कि नेचुरल सोर्स या फिर उनके गुणों यानी प्रॉपर्टी के आधार पर किया जाता है। ये इसकी वन मार्क्स है, मतलब उसकी प्रॉपर्टी क्या है। जैसे कि मैं बात करूं कि जैसे सी एच फोर आपको पता है मेथेन गैस है, ठीक है, हालांकि मैंने ये पढ़ा दिया आपको, लेकिन मेथेन है एन साउंड वाली, ठीक है, मेथेन गैस है। अब एग्जाम ये फॉर्मूला दे रखा है और पूछेगा इसका रूट नेम या ट्राइबल नेम क्या होगा, ट्राइबल नेम होगा मार्श गैस। ये बस आपको लर्न करना है कि सी एच फोर का ट्राइबल नेम मार्श गैस होता है, रूट रूट नाम मार्श गैस होता है। प्राकृतिक सोर्स यानी कहाँ से मिलता है, इसका सोर्स क्या है, कहाँ से मिलता है, तो दलदल कीचड़ वहाँ से अपन को ये मिलता है, ठीक है। First detected in marshy places, ठीक है, ये वहाँ से मिलता है। अगली बात आती है सी एच थ्री ओ एच यानी कि वुड स्प्रिट, इसका रूट नेम लर्न करना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है कि इसका रूट नेम और अलग अलग से कुछ करना नहीं, सिर्फ पांच ही लर्न करके जाना है बस। इसके अलावा दो कंपाउंड और पढ़ाऊंगा अभी, ठीक है, आइसो और नियो, बस ये पांच और दो वो मान लो, कुल मिला के सात पॉइंट लर्न करना है। मेरी टेक्निक से पढ़ाई करो, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड आएंगे अगर अच्छे से पढ़ोगे, मैं कहूँगा वैसा तो। पाँच प्लस दो सात पॉइंट हो गए बस, इसके अलावा आठवां पॉइंट नहीं पढ़ना। Trival system में खत्म। आई यू पी ए सी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो मैंने अलग से करवा दिया आपको, तो उसको अच्छे से कर लेना।
अब ये वुड स्पिरिट का यानी कि लकड़ी का जो भंजक होता है, ऐसा मान लो कि जो लकड़ी का बुरादा होता है ना, वहाँ से प्राप्त होता है। फिर C S three C O H यानी एसिडिक एसिड होता है, एसिडिक अम्ल बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। ये कहाँ से मिलता है? विनेगर। विनेगर का जो ले, लेटिन नेम है, विनेगर का लेटिन नेम क्या है? एसिटम, ठीक है। वहाँ से इसको प्राप्त किया जाता है, वहाँ से अपन को हमें मिलता है, ठीक है। तो आप लिख सकते हो सिरके के लेटिन नाम एसिटम से लिया गया है, ठीक है। चलो अगली बात, एच सी ओ एच, ये इसका जो रूट नेम है, ये ट्राइबल नेम जो है वो है फॉर्मिक एसिड यानी कि फार्मिक अम्ल, और ये हमें चींटी जो होती है उससे मिलता है, फार्मिक चींटी उससे हमें मिलता है। और एक है ये अपना लैक्टिक एसिड, ठीक है, सी बीच में carbon, C O H, C H three O H और एच, इसको लर्न करना पड़ेगा आपको। और ये हमें कहाँ मिलता है? लैक्टम दूध से प्राप्त होता है। वैसे भी आपको पता है ये, या तो ये देखो इनमें से तीन बातें आ सकती है, इसका रूट नेम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इसका ट्राइबल नाम बताइए, या तो ये पूछा जा सकता है, या फिर ये पूछा जा सकता है इसका प्राकृतिक स्रोत, नेचुरल सोर्स का क्या है, मतलब ये जो सी एच फोर है वो कहाँ से मिलता है। इस तरीके से ओवरऑल मैं कहने का मतलब मेरा ये कि इस पूरी टेबल को आपको अच्छे से लर्न करनी है, अपनी नोटबुक में भी उतार लो और इसको अच्छे से याद कर लेना। इसके अलावा कुछ क्वेश्चन नहीं आएगा। दो बातें और बता देता हूँ, आइसो और नियो, बस उसके अलावा कुछ नहीं, ठीक है। अब Trival system की एक बात और है जो वन मार्क्स का क्वेश्चन आपका तैयार करता है वो ये है, पांच पॉइंट तो वो करने करने अपना टेबल कंप्लीटली लर्न कर लो। उसके बाद में कि in the trival system the unbranched hydrocarbons are called normal या फिर एन कंपाउंड्स, या तो नॉर्मल कंपाउंड्स या फिर एन कंपाउंड्स कहलाते हैं। कैसे? अनब्रांच का मतलब होता है अशाखित, मतलब रूढ पद्धति में अशाखित हाइड्रोकार्बन को नॉर्मल यौगिक या फिर एन यौगिक कहते हैं। मतलब क्या होता है अनब्रांच का? देखो मैं आपको एक इस वर्ड का मीनिंग समझाता हूँ। जैसे ये कोई पेड़ है, ये सीधा पेड़ है, अगर इसका मतलब इसमें अभी कोई ब्रांच नहीं है, शाखाएं नहीं है, लेकिन अगर ये मैं इसको ऐसा कर दूँ तो ये इसकी क्या बन गई, शाखाएं बन गई, अलग अलग ब्रांच बन गई इसकी। इसका मतलब यही है, यहाँ पर भी ऐसा ही कुछ है। इसने कहा अनब्रांच, जिसकी ब्रांच नहीं हो वो एन यौगिक या फिर एन कंपाउंड्स कहलाते हैं, या फिर नॉर्मल कंपाउंड्स या फिर कहलाते हैं। एग्जाम्पल मैं अगर लूँ कि जैसे एन पेंटेन है, कुछ भी ले सकते हो, हेक्सेन कुछ भी, कोई फर्क नहीं पड़ता। एन पेंटेन, हिंदी वाले पेंटेन लिख देना, एन तो एन ही रहेगा, एन पेंटेन है तो पेंटेन लास्ट में कौन सा साउंड है, ए एन, मेरे तरीके से पढ़ना तो meth eth prop but pent, समझ गए। इसको अपन कैसे बनाते थे, ये सी एच थ्री, बीच वाले सब C S two, C S two, C S three बन गया पेंटेन। ये तो कहलाया एन पेंटेन, समझ में आ गई। लेकिन इस Trival system के अंदर आपके पास दो कंपाउंड्स और दिए हुए हैं, गिवन है। कौन सा, एक तो कंपाउंड है आइसो, समझ पा रहे हो, आइसो। इस आइसो कंपाउंड से का क्या मतलब, आइसो कंपाउंड क्या होता है, आइसो कंपाउंड का अपने आप में ऐसा मान लो एक फॉर्मूला होता है, वो होता है C H three, C H three, और सी एच, समझ पा रहे हो? ये आपको फॉर्मूला याद करना है। ये सिंगल बॉन्ड है सब, ये सिंगल बॉन्ड है ये, ठीक है, और वो भी सिंगल बॉन्ड है, C H three C H three C H, समझ गए? ये आइसो खुद का एक फॉर्मूला है। ऐसा मानो कि ये आपके लिए लर्न करने के लिए छठा फॉर्मूला है, पांच तो वो हो गए टेबल में, छठा फॉर्मूला। तो ये मैंने क्यों लिखवाया, इसके पीछे लॉजिक है। देखो नॉर्मल होता जो अनब्रांच्ड होता, ये देखो ब्रांच बन गई, ब्रांच बन गई। अगर अनब्रांच्ड होता, अशाखित होता, तो ये एन पेंटेन कहलाता। लेकिन अगर ये आइसो इसके अंदर लग जाए तो यही पेंटेन ये आइसो के जुड़ने से आइसो पेंटेन हो जाएगा। कैसे देखो कि मैं अगर आइसो की बात करता हूँ तो C H three C H three और सी एच, ठीक है, C H three C H हो गया, या तो हो गया आइसो। अब हमारे हमें बनाना है इसको पेंटेन का एग्जाम्पल लेना, आइसो के अंदर आइसो पेंटेन कैसे बनेगा, meth eth prop but pent, जिसमें पांच कार्बन हो, मैथ एथ प्रोप ब्यूट और ये पेंट, समझ गए। अब ये लास्ट के अंदर का आपको पता है सी एच थ्री होता है, इसके इधर सी एच टू होता है, ये सी एच ही रहेगा क्योंकि यहाँ पर हम हमने क्या लिया था, क्योंकि ये आइसो का अपने आप में एक फॉर्मूला है आइसो का, C H three C H three C H, इसके यहाँ पर सी एच टू कभी नहीं करना। अब आगे देखो, दूसरी बात क्यों नहीं करना, मैं आपको नॉर्मल सिखाता हूँ। मैंने आपको एक बात बताई थी कि जो लास्ट ऐसे इन दोनों को मत छेड़ो आप, इनको मत देखो भी, ये अगर ये दोनों नहीं होते, मेरी बात को अच्छे समझो आपको समझ में आएगा। अगर ये दोनों अगर इसके जुड़े हुए नहीं होते तो यहाँ पर क्या आता, सी एच थ्री आता, लेकिन इसके ये एक ऐड हो गया तो एक एच कम हो गया, फिर ये ऐड हो गया तो एक एच और कम हो गया, यानी कि यहाँ पर जो तीन एच होने थे वो दो एच यहाँ खत्म हो गए, ऐसा मान लो आप। तो अब समझ में आ जाएगा। तो फिर पीछे क्या बचा, एक एच, तो ये तो सी एच। बाकी दूसरी बात बैलेंस भी तो करना है, आइसोपेंटेन है ये, क्या बना ये, पहले मेरी बात समझना, बैलेंस क्या करना है, ये बना अपना आइसोपेंटेन, आइसोपेंटेन, और आइसोपेंटेन का फॉर्मूला क्या होता है, सी फाइव, सी फाइव और एच कितना है, तीन दो पाँच दो सात दो नौ तीन बारह, एच बारह, सी फाइव एस ट्वेल्व, वो के वो यहाँ होना चाहिए। आइसो जुड़ जुड़ गया तो क्या हुआ, एच और सी सेम होना चाहिए, समझो एच तो पाँच है ही, आपने काउंट कर लिए साफ साफ, तीन दो पाँच एक छः और छः छः बारह, तो C five S twelve formula वही रहना चाहिए, समझ पा रहे हो। तो देखो ये सिंपल सा है, आइसो लगा लेकिन पेंटेन का पेंटेन ही है, आइसो लगने का मतलब जो ब्रांच्ड हो जाए, समझ गए। ये तो था आइसो का एग्जाम्पल छह नंबर। अब ऐसे आपको एक एग्जाम्पल और दे रखा है नियो का, उसको अपन दे देंगे नंबर सात। ये नंबरिंग क्यों कर रहा हूँ मैं, ये अपने लर्न करने का तरीका है ताकि आप नोट्स बना लो कि पांच तो मुझे टेबल के लर्न करने हैं, दो ये एग्जाम्पल लर्न करने हैं, इसके अलावा कुछ बाहर जा ही नहीं सकता, समझ रहे हो। तो नियो, अच्छा नियो बताने से पहले एक बार फिर बता दो, किन्हीं किन्हीं बच्चों के माइंड में क्वेश्चन उठ रहा होगा कि पेंटेन ही क्यों लिया, आप कुछ भी ले लो, हेक्सेन ले लो, हेक्सेन ले लो, ब्यूटेन ले लो, प्रोपेन ले लो, कुछ भी ले लो, बस आइसो जब भी लगेगा ना वैसे ब्रांच में आएगा, बाकी आप कुछ भी ले लो, बढ़ाते जाओ। मैंने आपको बहुत ही परफेक्ट एल्केन, एल्किन और एल्काइन बता रखा है, उस अकॉर्डिंग आप बढ़ाते रहना, समझ पा रहे हो। चलो एक एग्जाम्पल ले ही लेता हूँ, किसी के माइंड में क्वेश्चन उठ रहा हो तो, कि मैं अगर बात करूँ अब इसी पे आ रहा हूँ, नियो नहीं बताया मैंने अभी, है ना। ये तो अपने क्या लगा दिया, आइसो, ये आइसो फिक्स है, समझ गए। अब हम सपोज बना रहे हैं इसको आइसोहेक्सेन, ये अपने एग्जाम्पल लिया था आइसोपेंटेन, आइसोहेक्सेन का मतलब छह कार्बन, समझ गए, एक दो तीन चार पाँच और एक ही छः, समझ गए। तो लास्ट वाले पे तो सी एच थ्री आएगा, यहाँ टू आएगा, यहाँ टू आएगा, ये क्या बन गया आइसोहेक्सेन, आइसोब्यूटेन, आइसोप्रोपेन, कुछ भी बना लो, ये आइसोहेक्सेन बन गया। बस ध्यान रखना आइसो को ऐसे ब्रांच बना देना, सिंपल है। ऐसे नियो, एक सातवां कंपाउंड और है नियो, समझ पा रहे हो ना, बहुत ईजी है। अगर मेरी टेक्निक से पढ़ोगे तो केमिस्ट्री बहुत ईजी लगेगी। नियो के ऊपर अगर बात करें तो नियो का अपने आप, जैसा आइसो का ये फॉर्मूला था ना अपने आप में, ऐसे इससे फिर अपने एग्जाम्पल लेना शुरू कर दिया। वैसे नियो का भी एक एग्जाम्पल है अपने आप में, कौन सा है, सॉरी फॉर्मूला है अपने आप में, C H three, C H three, C H three और इधर सी एच टू, इसके आगे जो भी जोड़ना है जोड़ दो। अब मेरी बात सुनना, अगर मैं पेंटेन लेता, ये नियो है, बस इतना सा क्या, ये नियो है। अब इस नियो से एक एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, अगर जैसा अपन ने आइसो से ये वाला एग्जाम्पल लिया था, आइसोपेंटेन, आइसोहेक्सेन, समझ पा रहे हो, ये आइसोहेक्सेन है। ऐसे ही यहाँ पर तो जैसे मैं इससे पेंटेन लेता अगर, तो नियो पेंटेन हो जाएगा, हेक्सेन लूंगा तो नियो हेक्सेन हो जाएगा, प्रोपेन लूंगा तो नियो प्रोपेन हो जाएगा, ब्यूटेन तो नियो प्रो ब्यूटेन। अब जैसे ये है, इसे मैं अगर बनाता हूँ, सपोज पहले एक नियो पेंटेन लेते हैं, नियो पेंटेन, मेरी बात को समझना, नियो पेंटेन अगर लें अपन तो देखो पहले तो नियो का फॉर्मूला, सबसे पहले हमें क्या लिखना है, नियो का फॉर्मूला, बहुत ईजी है, लिख दिया, ये लो। अब हमें क्या लिखना है, पेंटेन, तो मैथ एथ प्रोप ब्यूट पेंट, इसका मतलब यहीं पर खत्म है। देखो यहाँ सी एच टू क्यों है, क्योंकि वो आगे जुड़ने के लिए होता है, तो आपको पता है जो जुड़ेगा जो वो लास्ट होगा भाई, क्योंकि फिर ये ये लास्ट तो है नहीं, क्योंकि इसके आगे कुछ जुड़ेगा, इसका मतलब ये लास्ट नहीं है। लास्ट का मतलब जो लास्ट होता है वो सी एच थ्री लेता है, लेकिन ये भी लास्ट नहीं है, तो नियो का खुद का फॉर्मूला है। लेकिन हमारे लिए पेंटेन में ये जो सी एच टू है ना वो लास्ट, इसका मतलब यहाँ पर क्या आएगा सी एच थ्री, तो ये बन गया नियो पेंटेन, समझ पा रहे हो। ऐसे ही मैं लूँ हेक्सेन, तो पहले तो नियो लिख दो, नियो हेक्सेन लूँ, जैसे नियो हेक्सेन, ये नियो, पहले सबसे पहले नियो का फॉर्म लिख दो, ये नियो हो गया, समझ गए। अब हेक्सेन लेना है तो छः कार्बन, तो लास्ट का मतलब ये छः बन गया, तो इसका मतलब ये तो सी एच टू रहेगा, क्योंकि बीच वाला सी एच टू होता है। ये मैंने आपको बहुत बेसिक चीज़ बता दी। यहाँ पर एच दो ही आएंगे क्योंकि लास्ट वाले के पास एच तीन होता है। यहाँ लास्ट वाला ये खुद बन गया था, लास्ट मजबूरी में बन गया, तो हमें इसको एच थ्री करना पड़ा। तो ये तो हो गया नियोपेंटेन, ये हो गया नियो हेक्सेन। आप ऐसे ढेरों एग्जाम्पल ले सकते हो। आइसो और नियो के एग्जाम्पल आपके एग्जाम में आ सकते हैं अलग से, इसलिए Trival system इन सात पॉइंट को अच्छे से लर्न कर लो। उन पांच में तो अपन को नेचुरल सोर्स भी लर्न करने हैं, इनके अंदर फॉर्मूले बनाना मैंने आपको सिखा दिया है, इनके अलावा आपको कुछ भी नहीं पढ़ना, ठीक है। ये था आपका Trival system या फिर रूढ पद्धति। ऐसे ही देखो Derived system, यानी कि व्युत्पन्न पद्धति। देखो मैं फिर बता दूं कि IUPAC ही इंपॉर्टेंट है, ये दोनों सिस्टम आपको सिर्फ जितना मैं करवा रहा हूँ उतना लर्न करना है बस, ठीक है। और लर्न करने की मैं टेक्निक ऐसी बताऊंगा जो आपको कहीं नहीं मिलेगी। जैसे कि ये Derived system है, in this system of nomenclature the compounds are named as the derivatives of a simple compound, ठीक है। यानी कि इस पद्धति में कार्बनिक यौगिकों का नामकरण उनके सरल यौगिकों का व्युत्पन्न मानकर किया जाता है। वन मार्क्स में आ सकता है क्वेश्चन, डेफिनेशन वगैरह इसके बारे में पूछ सकते हो, इतना अपन लिख देंगे। उसके बाद में ये दो चार पांच एग्जाम्पल दे रखे हैं अपन को। पहला एग्जाम्पल है जैसे, अब देखो इनको करना आपको लर्न है, हालांकि इलेवन ट्वेल्थ के अंदर आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा जैसे आप अगर साइंस लोगे, लेकिन अभी टेंथ में नॉर्मली आपको जितना दे रखा है उतना मैं लर्न कराने की टेक्निक बता देता हूँ बस। वो टेक्निक ये है कि जैसे आपको फर्स्ट एग्जाम्पल दे रखा है सी एच फोर, आपको पता है सी एच फोर मेथेन होता है, मैंने बहुत अच्छे से बता दिया आपको। ये इसका सिंपल कंपाउंड है, सरल यौगिक है। इसका सरल यौगिक व्युत्पन्न यानी कि डेरिवेटिव ऑफ सिंपल कंपाउंड अगर इसको लिखेंगे तो वो ये होगा। मतलब इसको ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो भी हमारे पास होगा ना उसको हमेशा बॉक्स में बंद करना है, उसका हमें ध्यान रखना है, ख्याल रखना है। कार्बन और हाइड्रोजन हमारे पास सी एच है, तो सी एच इसके अंदर मेन हमारे लिए ऐसा मान लो मेन कंपाउंड है, मेन कंपाउंड सी एच हो गया तो सी एच को अपन बॉक्स में बंद कर देंगे। और इसको ही लर्न करना पड़ेगा, अभी मैं पूरी पी एच डी इसमें करा नहीं सकता क्योंकि फिर वो लंबा सिस्टम हो जाएगा, उतना आपके हैवी नहीं करना क्या उसे, जितना कोर्स है उतना ही करना, बेहुदा आपको ले जाएंगे नहीं। इतना सा लर्न करना है कि इसका जो डेरिवेटिव ऑफ सिंपल कंपाउंड है, सरल यौगिक का व्युत्पन्न है, वो ये होगा। तीन C H three, C H three, C H three, C H के साथ जुड़ रहे हैं। और सी एच थ्री क्या होता है, सी एच थ्री होता है मिथाइल। तो मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, जब मिथाइल तीन बार आ जाए तो फर्स्ट एक बार आए तो मोनो, दो बार डाई और तीन बार ट्राई, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, ट्राई। ट्राई क्या है, मिथाइल या मेथिल, समझ पा रहे हो। तो तीन तो मेथिल है, ट्राई मिथाइल, और सी एच मतलब है कौन, है तो मेथेन ना, वो हमेशा फिक्स आएगा जो हमें दे रखा होगा, यानी कि ट्राई मेथिल मेथेन, ये इसका व्युत्पन्न का नाम हो जाएगा। एग्जाम में आ सकता है सी एच फोर का नेम ऑफ डेरिवेटिव यानी व्युत्पन्न का नाम बताइए तो आप लिख देना ट्राई मेथिल मेथेन। लर्न करना है, चार पांच एग्जाम्पल है मुश्किल से, ठीक है। ऐसे ही सेकंड एग्जाम्पल देखो, वो है सी एच थ्री ओ एच यानी कि कार्बिनोल। मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूं कि जब भी कार्बन के साथ ओ एच जुड़ा होता है ना तो ये हमेशा कार्बिनोल कहलाता है। ये आपको थोड़ा माइंड दिमाग में बिठाना है। कार्बन के साथ ओ एच का जुड़ना कार्बिनोल कहलाता है। इसका मतलब ये हुआ कि हमें इसके अंदर भी, इसके अंदर भी यही ध्यान रखना है। देखो ये इसके अंदर कार्बन मान लो, ये इसके साथ ओ एच जुड़ा हुआ है, ओ एच किसके साथ, कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है, तो इसको हमें बॉक्स में बंद करना है, इसके अंदर ध्यान रखना है, ये हमारा मेन कंपाउंड है। अब एक बात बताओ कि ओ एच कार्बन के साथ जुड़ा होना एक ही बात है, वो सी एच टू मत देखो, आप तो कार्बन पर ध्यान रखो, कार्बन के साथ ओ एच जुड़ रहा है ना, तो ये पूरा कार्बिनोल हो गया। पूरा क्या हो गया, कार्बन। देखो वैसे तो याद करना, मैं याद करने का तरीका बता रहा हूँ, हालांकि पूरा सिस्टम सिस्टम है इनका, लेकिन वो इलेवन ट्वेल्थ का पार्ट है, आप आगे पढ़ लोगे। कार्बिनोल क्या होता है, सी एच टू ओ एच, समझ में आ गई।
इसको अपन बोलेंगे कार्बिनोल, और सी एच थ्री क्या होता है, मेथिल, यानी ये मिथाइल, तो ये हो गया मिथाइल कार्बिनोल या मेथिल कार्बिनोल, समझ पा रहे हो ना। इसका क्या नाम हो गया, मिथाइल कार्बिनोल या फिर मेथिल कार्बिनोल, ठीक है। बस जितना करवा रहा हूँ उतना ही करना है, उसके अलावा कुछ नहीं करना, कुछ आएगा ही नहीं और, ठीक है। ऐसे अपन नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं। अब इसी सेकंड के अंदर आपको इसी से रिलेटेड, मतलब कार्बिनोल से रिलेटेड एक एग्जांपल और दे रखा है, मैंने ऊपर लिखा है, बहुत परफेक्ट, बहुत ईजी समझाऊंगा। देखो आईयूपीएसी तो सबसे बेस्ट है ही है। इस Derived system व्युत्पन्न पद्धति के अंदर भी दो चार नाम याद कर लेना, बस वो उनका टेक्निक बता देते हैं। जैसे ये है, इसके अंदर भी सी के साथ ओ एच का जुड़ना कार्बिनोल होता है, उसको अपन को बॉक्स में बंद कर देना है। अब मेरी बात सुनो, इसका नाम क्या होगा, नाम भी पूछ सकता हूँ एग्जाम के अंदर, ऐसा एग्जाम्पल दे देगा, वो बताएगा इसका क्या नाम है, वो मैंने आपको बहुत अच्छे से बता देना है। देखो आपको पता है C H two C H three ये क्या होता है, हालांकि जो मैं बॉक्स ये नहीं बनाना है आपको, ये तो समझाने के लिए बना रहा हूँ। ये जो गोला बनाया आपको नहीं बनाना, Circle नहीं बनाना। ये क्या है, C H two C H three, इसका क्या नाम हुआ, इसका नाम हो गया एथिल, और सी एच थ्री का क्या नाम हो गया, मेथिल। तो मेथिल पहले लिखेंगे अपन, मेथिल पहले आता है, मिथाइल बोल दो। तो देखो मिथाइल या फिर ethyl, methyl, ethyl, methyl, ethyl. और फिर मैंने एक आपको और बात बताई थी इसी में आज, आइसो, आइसो बताई थी ना बात, सी एच की। मैंने ये कहा था कि सी एच के साथ में C H three C H three जुड़ता है और सी एच सिंगल बॉन्ड जिसके भी साथ जुड़ा तो उधर सिंगल बॉन्ड और होता है। ये हो गया आइसो, समझ पा रहे हो। ये तो मेथिल हो गया है ना, ये एथिल हो गया, ये हो गया आइसो, समझ पा रहे हो। और ये क्या है, सी और ओ एच कार्बिनोल, क्योंकि सी ओ एच के साथ जुड़ना मैंने बताया था, कार्बन के साथ ओ एच का जुड़ना कार्बिनोल कहलाता है। तो मेथिल, एथिल और आइसोप्रोपिल कार्बिनोल, ठीक है, मेथिल, एथिल, आइसो और फिर प्रोपिल, इसको अपन क्या बोलेंगे, प्रोपिल, और ये हो गया अपना कार्बिनोल। प्रोपिल क्यों बोला, क्योंकि ये तो कार्बिनोल है, ये मेथिल है, ये एथिल है, और इसको अपन प्रोपिनॉल बोल सकते हैं। प्रोप कैसे कि मैथ एथ प्रोप तीन कार्बन है, और वैसे अब आइसो भी है और प्रोपिल, प्रोपिल भी है, तो ये क्या बन गया, मेथिल एथिल आइसोप्रोपिल और कार्बिनोल, समझ पा रहे हो। ये इसका नाम हो गया, याद कर लेना, एक टेक्निक है, बस इस टेबल को लर्न करना है और कोई इलाज नहीं है, समझ पा रहे हो ना आप। ऐसी लास्ट एग्जाम्पल है, तीन तो एग्जाम्पल है, याद करना है, बस बात खत्म। क्योंकि देखो इलेवन ट्वेल्थ का पार्ट है, पूरा सिस्टमेटिक ढंग से इलेवन ट्वेल्थ के अंदर समझ में आएगा, अभी नहीं करा सकते अपन, नॉर्मल है। हालांकि इलेवन ट्वेल्थ की केमिस्ट्री कराएंगे तो आप पढ़ सकते हो, लेकिन फिलहाल टेंथ में ज़्यादा लोड लेना ही नहीं है ना, क्योंकि आता ही नहीं है। आई यू पी सी से क्वेश्चन आता है, इनसे क्वेश्चन ज़्यादा नहीं आता, नॉर्मल बस याद कर लो जो मैं बता रहा हूँ। जैसे देखो ये है acetic acid, C H three C O सुना हुआ भी होगा, एसिटिक अम्ल बोलते हैं इसको, ठीक है। जो इसका फॉर्मूला जो है व्युत्पन्न के अंदर वो क्या बन गया डेरिवेटिव में, वो ये है कि हमें इसको बॉक्स में बंद करना है, क्योंकि हमने जो इधर लिया एसिटिक एसिड वो का वो बॉक्स बंद हो गया। इसके बाद में आपको पता है ये इसे क्या बोलते हैं अपन, आज फर्स्ट डे मैंने बताया था आपको, इसे बोलते हैं आइसो, समझ पा रहे हो? तो आइसो फिर मैथ एथ प्रोप, जैसे इसको बोलता है मैथ एथ प्रोप प्रोपिल, वैसे ही ये आइसोप्रोपिल हो गया। तो ये तो हो गया आइसोप्रोपिल, समझ पा रहे हो ना, ये तो हो गया आइसोप्रोपिल। और ये क्या है, एसिटिक एसिड, तो isopropyl acetic acid. Acetic acid क्यों? क्योंकि C H three C O I I acetic acid तो होता है। तो इसका क्या बन गया, आइसो प्रोपिल एसिटिक अम्ल। हिंदी में लिखना चाहते इसको भी हिंदी में लिख सकते हो, मेथिल एथिल आइसो प्रोपिल कार्बिनोल, ठीक है। ये सिंपल सा इसका सिस्टम था, नोमेनक्लेचर था, जो दोनों सिस्टम अपन रेडियो दोनों सिस्टम व्युत्पन्न और रूढ पद्धति अपन आज पढ़ ली, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में आईयूपीएसी कुछ क्वेश्चन कराने वाला हूँ मैं आपको, ठीक है, जो बुक के पीछे क्वेश्चन आंसर दे रखे हैं आपको, जो आईयूपीएसी रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है टोटल अपन नेक्स्ट वीडियो में करने वाले हैं, ठीक है, ओके।